नमस्कार, Gayatri jyotish Kendra में आप सभी लोगों का स्वागत है। आप लोगों के लिए हमेशा ही हम ज्योतिष शास्त्र से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण जानकारियाँ प्रसारित करते रहते हैं। भले ही वह नवग्रहों से संबंधित उपाय हो, मूलभूत समस्याओं से संबंधित उपाय हो, कुंडली विश्लेषण हो, हस्तरेखा से संबंधित जानकारी हो, अंक विद्या से संबंधित जानकारी हो, वास्तुशास्त्र से संबंधित जानकारी हो, हर विधा से संबंधित आप लोगों के लिए हम जानकारी लाते हैं। और जानकारी ऐसी जिस पे यदि आप अमल करते हैं तो उसका प्रतिफल आप अवश्य ही देखते हैं। आज भी आप लोगों के लिए एक ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारी हम लेकर आए हुए हैं। जानकारी जो विषय है वह यह है, आप ही लोगों के द्वारा बार-बार हमसे पूछा जा रहा है, बहुत से लोगों को तो हम फोन के माध्यम से उनको बता देते हैं, किंतु यहाँ हमने इसका पूरा ही एपिसोड आप लोगों के लिए लेके आए हैं कि लोगों का कहना है कि हम बड़े-बड़े मंदिरों में जाते हैं, धामों में जाते हैं, जहाँ पर को मान्यताएँ होती हैं कि यहाँ पर को कुछ मांगा जाए, मन्नत मांगी जाए तो वो अवश्य ही पूरी होती है। बहुत से लोगों के मुँह से हमने सुना है, अगल-बगल हम लोगों को देखते हैं, किंतु हम जाते हैं और हम मांगते हैं, नहीं हो पाती है। किसी विशेष उद्देश्य की प्राप्ति हेतु हम विशेष आराधनाएँ करते हैं। आराधना का अर्थ होता है कोई कार्य को एक रेगुलर तौर पे लगातार करना, वो भी आराधना कहलाता है। जैसे भगवान के मंदिर पे, शिव जी के मंदिर पे जल चढ़ाना है या कोई पाठ का नियमित तौर पे अपने घर में वाचन करना है, वह भी एक आराधना है, किंतु हम करते हैं उसका प्रतिफल हमें प्राप्त नहीं हो पाता है। तो उसके पीछे कई कारण रहते हैं, किंतु यहाँ पर को कारण क्या रहते हैं, बहुत सी चीज़ें हो सकती है, कुछ कमियाँ हमारे अंदर ही रहती हैं, वो तो विषय को देखते हुए पता चलता है। किंतु यहाँ पर को जो मेन मुख्य विषय है वह यह है कि यदि हम किसी बड़े मंदिर पे, धाम पे जाते हैं और भी कोई मन्नत मांगते हैं, मनौती मांगते हैं, मनोकामना वहाँ पर को हम अपनी कहते हैं कि ये पूर्ण हो जाए, उसके लिए जाते हैं और हम मांग आते हैं वहाँ से और नहीं हो पाता है। और हम देखते हैं कि बहुत से लोगों ने वहाँ पर को कुछ मांगा होता है, उन्हें मिल जाता है। इसी तरीके से एक बार नहीं कई बार। तो इसके पीछे दो तीन कारण जो मुख्यतः लोग बताते हैं कि कभी भी किसी भी बड़े मंदिर धामों में यदि हम जाएं तो वहाँ पर के लिए कुछ नियम चीज होते हैं, उन नियमों का पालन अवश्य ही करना चाहिए। पहला नियम यह होता है कि जब हम किसी ऐसे बड़े मंदिर धाम में जाते हैं जहाँ पर को माना जाता है कि साक्षात यहाँ पर को शक्ति है और यहाँ पर से हमें कुछ न कुछ अवश्य ही मिलेगा, हमारा बेड़ा पार होएगा, तो कम से कम छः दिन पूर्व से व्यक्ति को पवित्र रहना चाहिए। पुरुष को हजामत दाढ़ी बोला गया है, हजामत दाढ़ी बाल आदि नहीं बनानी चाहिए, हजामत नहीं करनी चाहिए इस अवधि में छः दिन, मंदिर जाने से छः दिन पूर्व से। स्त्री को छः दिन पूर्व से पवित्रता की स्थिति में रहना चाहिए। दूसरा, मंदिर जाने से पूर्व, एक दिन पूर्व, जैसे कल हमें मंदिर जाना है, कल हमें वहाँ दर्शन करने हैं, तो आज प्रातःकाल के भोजन से ही लहसुन, प्याज आदि जो गर्म चीज़ें होती हैं उनका सेवन बंद कर देना चाहिए। जैसे मलका की दाल गर्म मानी गई है, इसके अलावा बैगन को गर्म माना गया है, तो ऐसी कई चीज़ें हैं उनको उसके बाद खाना नहीं चाहिए जब तक कि दर्शन नहीं हो जाते हैं। दूसरी महत्वपूर्ण बात ये। तीसरी, जब हम मंदिर पे जाते हैं, वहाँ पर को जाते हैं, तो अवश्य ही हमें ध्यान रखना चाहिए कि स्नान तो ठीक है, स्नान तो करके हर कोई जाता है, वस्त्र जो हों वो बिल्कुल पवित्र होने चाहिए। उन्हें पूर्व में धारण हमने नहीं किया होना चाहिए, या तो धारण किया है तो उसके बाद पश्चात वो धुले हुए होने चाहिए। वस्त्रों की पवित्रता अवश्य होनी चाहिए। तीसरा, किसी भी प्रकार का कोई शरीर में जैसे हम कोई रंग रोपण करते हैं, कहने का अर्थ है क्रीम आदि, सेंट आदि का अपने से शरीर पे से लगा सेवन करना, लगाना, या इसके अतिरिक्त किसी खुशबूदार साबुन आदि का इस्तेमाल हो तो चलो आजकल हम करते हैं, किंतु कहा तो ये जाता है कि दांतून भी उसमें नहीं करना चाहिए और साबुन बाहरी किसी चीज़ का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए जब भगवान के हम दर्शन कर रहे हैं, किंतु ये चीज़ें आजकल चली हुई होती हैं। किंतु फिर भी बाहरी सौंदर्य को हमने नहीं बढ़ाना चाहिए, भगवान से सुंदर कोई नहीं होता है, तो अपने सौंदर्य को नहीं देखना है, तो इस तरीके का भी कोई चीज़ वहाँ पर को नहीं करनी है। इसके पश्चात जब हम मंदिर पे जाते हैं तो वहाँ पर को सबसे महत्वपूर्ण बात होती है कि हम अपने जूते चप्पल उतारते हैं। यही अंतिम पॉइंट है और अत्यंत महत्वपूर्ण पॉइंट। तो जब हम इन्हें उतारते हैं तो इनका मुख कभी भी मंदिर की ओर नहीं होना चाहिए, सामने की ओर जब हम उतारते हैं तो इनको हमने अपनी ओर को इनको कर लेना है, बाहर की ओर को। चप्पल आदि जो हम रखते हैं बड़े धामों में, मंदिरों में जब जाते हैं, कहीं तो जमा हो जाते हैं ठीक है, लेकिन कहीं विशेष तौर पर हमें खुद स्वयं बाहर छोड़ के आने पड़ते हैं, जहाँ कभी ऐसी स्थितियाँ आई तो वहाँ पर को उनका मुख बाहर की ओर होना चाहिए। तो ये चीज़ें कुछ ऐसी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, यदि इनका हम अनुपालन करते हैं, पालन करते हैं, तो अवश्य ही हमें तो हम मंदिर पे जाएं, जो जिस उद्देश्य के साथ गए हैं उसमें अवश्य ही सफलता हमें प्राप्त होती है। दूसरा, जो हम पूजा पाठ विधि विधान पूर्वक करते हैं वो अलग चीज़ है। और अंत में अब बात आती है मन्नत मांगने की। जब मन्नत मांगने के भी तरीके होते हैं, तो मन्नत के लिए सबसे बढ़िया बताया गया है कि ये सारी चीज़ें अगर आपकी सही हैं, पूजा पाठ आपकी पूरी विधि विधान पूर्वक है या नहीं भी है, पर आपने बिल्कुल जो भी आप हैं सच्चे मन से आए हैं, तो उसके बाद जब मन्नत मांगते हैं तो मन्नत मांगते समय दोनों हाथों को इस तरीके से कर लेना चाहिए। तो इस करने के पश्चात ऐसे ही सीधे घुटनों के बल लेट ज़मीन को स्पर्श करते हुए पूरा लेट जाना चाहिए, लंबे हाथ करते हुए इस तरीके से ज़मीन पे। पूरा आपका जो बाहरी जो वाला आगे का शरीर है यह पूरा ज़मीन पे स्पर्श होना चाहिए। इसके पश्चात मन्नत मांगनी चाहिए और भगवान से प्रार्थना करनी चाहिए, आराधना करनी चाहिए कि जैसे ही मन्नत पूरी होगी अतिशीघ्र हम आपके दरबार पे आएंगे, जो भी अपनी श्रद्धा पूर्वक होगा आपको यहाँ पर को अर्पण करेंगे, जो भी आपकी इच्छा होगी तो वहाँ पर को आप कह सकते हैं। तो इसके पश्चात आप मंदिर से आइए, वहाँ का जो प्रसाद है जितने ज़्यादा लोगों को आप वितरित कर सकें, समझ लीजिए कि उतने अतिशीघ्र आपकी मनोकामना पूर्ण होगी। ऐसा माना जाता है बड़े धामों के प्रसाद को जितनी ज़्यादा अपने रिश्तेदार या जिन लोगों को जान पहचान के लोग हैं वहाँ तक पहुँचाने हैं। तो ये बहुत से लोगों का हमारे लिए बार बार फ़ोन आ रहा था कि हम ऐसे ऐसे बड़े बड़े धामों में जाते हैं पंडित जी, जैसे सावन का महीना था, पिछले दफे भी नवरात्रि आदि में भी फ़ोन आते रहते हैं, तो क्यों हमारी मन्नत पूरी नहीं होती। तो इसमें कुछ एक कमियां रहती हैं, इन कमियों को सुधारना चाहिए। जैसे हजामत कहा गया है, हजामत यानी कि दाढ़ी बाल आदि नहीं बनाना चाहिए। महिलाओं ने भी दाल बाल हाल उस समय पे हो सकता है संभवतः नहीं बनाने चाहिए, पाँच छः दिन की अवधि तक थोड़ा सा उनको तेल आदि का वो नहीं करना चाहिए। और अंतिम के दो दिन तो बिल्कुल बालों में कोई किसी भी तरीके का कोई छेड़खानी आदि, उसमें कोई सुंदरता आदि उसको बढ़ाने के लिए ऐसे कार्य नहीं करने चाहिए। जितना हो सके सिंपल रहना चाहिए। तो यह काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी थी, लंबे समय से लोग हमसे इस बारे में जानना चाह रहे थे। तो इसी तरीके से मंदिरों में जाया जाता है और बाकी पूजा पाठ तो अपने तरीके से होती है। हर मंदिर में अलग अलग विधान भी रहता है, कहीं पर स्वयं भी कर सकते हैं, कहीं पर को पुजारियों द्वारा होती है, तो बाकी अलग चीज़ें हैं। तो इन चीज़ों पे यदि आप ध्यान देते हैं तो अवश्य ही आप किसी मंदिर पे जा रहे हैं और वहाँ पर मन्नत आदि मांग रहे हैं, मनोकामना वहाँ पर को अपनी प्रकट कर रहे हैं, तो अवश्य ही पूरी होगी, इसमें किसी भी प्रकार का संशय नहीं, यदि आपका मन साफ है और आप नियम पूर्वक वहाँ पर को जा रहे हैं। तो और भी मंदिरों के भी अपने अपने नियम होते हैं, किसी मंदिर में इतने पूर्व से कुछ चीज़ें रहती हैं, वो अलग अलग जगहों की अलग अलग परंपराएं हैं, तो इस वो विशेष विषय को देखते हुए आप कर सकते हैं वहाँ पर को अनुपालन। तो यह जानकारी यदि आप लोगों को पसंद आई तो इसे ज़रूर आगे बढ़ाकर आप शेयर कर सकते हैं। नए लोगों से आग्रह रहता है कि Gayatri jyotish Kendra से जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं। बहुत अच्छी अच्छी जानकारी ज्योतिष की हर विधा से संबंधित आपको देखने को आएगी। तो मिलेंगे ऐसी किसी बहुत अच्छी जानकारी के एपिसोड के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय श्री राम, जय श्री कृष्णा, ओम नमः शिवाय।